Rajouri जिले के थाना मंडी क्षेत्र में एक सड़क हादसा हुआ और इस हादसे में चार लोगों की मौत हो गई, जबकि आठ लोग जख्मी हो गए हैं। इस पूरे हादसे में जो जानकारी मिली है कि एक इको गाड़ी उसमें काफी करीब 12 लोग ये सवार थे और चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और आठ लोग जो हैं वो जख्मी हैं, जिन्हें हॉस्पिटलाइज किया गया है, जहां पर उनका उपचार जारी है। जो जानकारी मिली है कि ये गाड़ी अनियंत्रित हो गई और इस समय क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा खराब है, लगातार बारिश हो रही है और ऐसे में Rajouri की बात करें तो सड़कें इन पहाड़ी क्षेत्रों की ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो आप लोगों से भी ये गुजारिश है कि यदि आपने इस पूरे पहाड़ी क्षेत्र का डोडा, किश्तवाड़, Rajouri का अगर दौरा करना हो तो ध्यानपूर्वक गाड़ी चलाएं, क्योंकि हादसे जो हैं वो लगातार रिपोर्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर भी चार लोगों की दर्दनाक मौत हुई है, आठ लोग जख्मी हैं और करीब ढाई बजे का ये हादसा है। भंगाई थाना मंडी रोड है, ये भंगाई थाना मंडी रोड है और यहाँ पर एक गहरी खाई है जिसमें ये इको गाड़ी रात के करीब ढाई बजे नीचे गिर गई और इसमें बैठे हुए तीन लोगों की मौके पर मौत हुई, जबकि एक व्यक्ति अस्पताल में इलाज के दौरान जो था वो मरा। कुल चार लोगों की कैजुअलिटीज हो गई और आठ लोग जो हैं वो इसमें अब तक जख्मी हैं। जिन लोगों की मौत हुई उनके नाम है Shamim Akhtar, wife of Munir Hussain, Rubina Kausar, wife of Parvez Ahmad, Zarina Begum, wife of Mohammad Azam और Mohammad Younis, son of Mohammad Sadiq, all resident of Bhangai. तो ये भंगाई थाना मंडी सड़क है जहां पर ये गाड़ी इको गाड़ी थी और अनियंत्रित हो गई और एक गहरी खाई में गिरी, जिसकी वजह से तीन लोगों की मौके पर मौत हुई, एक व्यक्ति की अस्पताल में मौत हुई और बाकी के आठ जो हैं वो क्रिटिकली इंजर्ड हैं, यानी कि गंभीर रूप से घायल हैं। तो यहाँ पर एक बड़ी चीज देखने को मिली कि इन क्षेत्रों में जो गाड़ियां हैं वो रात के ढाई बजे भी चल, मतलब कि सड़क पर चलती हैं। आप जरा सोचिए कि जहां पर सड़कें बिल्कुल भी अच्छी नहीं हैं, बारिश लगातार हो रही है, बरसात का मौसम है, दिन के समय भी पर्याप्त रोशनी में गाड़ी चलाना उन सड़कों पर जो है वो इतना आसान नहीं होता है। तो केवल ट्रैफिक जैम से बचने के लिए अगर आप रात को ड्राइव करेंगे और पूरी गाड़ी जो थी, क्योंकि अगर 12 लोग थे तो ये पूरी गाड़ी फुल थी, तो जाहिर सी बात है कि सड़क हादसा होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। और वही अनफॉर्चुनेट इन दिनों देखने को मिल रहा है। Rajouri, पुंछ, डोडा, किश्तवाड़, ये वो तमाम क्षेत्र बने हुए हैं जहां पर लगातार सड़क हादसे हो रहे हैं। और हादसे इसी प्रकार के हो रहे हैं कि गाड़ी खाई में गिर रही है, क्योंकि नियंत्रण नहीं रहता, रोड कंडीशन स्लिपरी है, स्लिप बहुत ज़्यादा है सड़क पर, गाड़ियों की फिटनेस उतनी ज़्यादा नहीं है, टायर ज़्यादा अच्छे नहीं है और ग्रिप नहीं है, और कहीं ना कहीं रात के समय नींद भी आ जाती है ड्राइवर्स को, क्योंकि दिन रात वो गाड़ी चलाते हैं पैसा कमाने के लिए। और सड़क हादसा जो है कहीं ना कहीं इंतज़ार में होता है कि कब चूक हो और हादसा हो जाए। तो जो लोग ट्रैवलिंग करते हैं इन क्षेत्रों में, उनसे भी मेरी ये रिक्वेस्ट है कि कोशिश करें कि रात के समय ड्राइव ना करें, ट्रैवल ना करें, ध्यानपूर्वक करें, गाड़ी की फिटनेस मेंटेन रखें और हाईवे का भी ध्यान रखें कि हाईवे, विशेषकर सड़कें, जो लोकल सड़कें हैं जो कि जुड़ती हैं हाईवे के साथ, ये जो कनेक्टिंग रोड्स हैं, ये कनेक्टिंग रोड्स इन क्षेत्रों में बेहतर नहीं है। तो बेहतर यही होगा आपके लिए कि आप इन क्षेत्रों में अगर आपने ट्रैवल करना है तो रात के समय ना करें, ध्यानपूर्वक करें, गाड़ी की फिटनेस का ध्यान रखें, अन्यथा सड़क हादसे जो हैं वो लगातार पेश आ रहे हैं। तो भंगई थानाबंडी सड़क है ये, जहां पर ये गाड़ी गिरी है रात के 2:30 बजे, इको गाड़ी है और इसमें, इस हादसे में चार लोगों की दर्दनाक मौत हुई, आठ लोग जख्मी हैं। जरूरत है सबक लेने की। फिलहाल असल वजह क्या रही इस हादसे की वो तो जांच के बाद ही साफ होगा, लेकिन जरूरत ये है कि हम हादसों से सबक लें और ये समझें कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, ताकि हमारी जान महफूज रहे। और जो ड्राइवर्स हैं विशेषकर, वो भी इस बात को समझें कि पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है, लोगों की और आपकी ज़िंदगी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए ध्यानपूर्वक गाड़ी चलाएं और कोशिश करें कि जो सड़कें सही स्थिति में नहीं है वहां पर ऑड आवर्स में, यानी कि रात को 2:30 बजे कम से कम गाड़ी ना चलाएं। नमस्कार।